नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे DLA 33 समेश्टर 4 प्रस्न पत्र गडित जी आँ दोस्त इस वीडियो में हम सभी वस्तुनिष्ट प्रस्न या बहुविकल्पिय प्रस्नों को देखने वाले हैं तो 5 नमर का प्रस्न आपका बहुविकल्पिय का 6 नमर का प्रस्न अति लगुत्री का और 14 नमर के जो कोश्चन्स आते हैं वो लगुत्री क्या आते हैं टोटल आपका 25 नमर का पेपर आता है तो आप इस वीडियो को सुरू से लेके अंतर तक देखेंगे पार्ट 2 में हम अति लगुत्री पार्ट 3 में लगुत्री की भी वीडियो बना रखें उसको भी इसके बाद आपको देखना है तो चलिए दोस्तो आज का पहला प्रस्न देखते हैं जो कि आपके पेपर में आ सकता है x square plus x plus 1 by 4 का गुड़न फ्रंड आपको बताना है तो इसमें दोस्तो देखें कैसे करेंगे यह दोस्तो आप देखिए हाँ पर एक हमारा फार्मूला दिख रहा होगा यह a square है 1 by 4 को हम लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं 1 by 2 का square लिख सकते हैं न और दोस्तो देखें a plus b का whole square का फार्मूला दोस्तों यह बन रहा है इसको मैं ऐसे लिख सकते हैं x square plus x के जगे हम लिखेंगे 1 into 2 into 1 by 2 plus का 1 by 2 का whole square ठीक है अब यह हमारा बन गया x plus 1 by 2 का whole square अब यह दोस से 2 कर जाएगा और यहाँ पर दोस्तों हमारा जो x था वह अगला प्रस्न देखते हैं यदि 2,3 और x का समांतरमाई यह तो x कमानई बताई चार विकल्ब आपके सामने, देखें, 2 प्लस 3 प्लस x का जो समा अंतर मात दे हैं, वो क्या है हमारा 3 दे रखें, यहां बटे में भी 3 हो जाएगा, 3 दो 5 प्लस x, 3 तरिक का 9, ठेक है, x का माना आजाएगा हमारा 9 माइनस 5 बराबर 4, सही आंतर हमारा A विकल्ब, अगला प्रस हो जाएगा 3, x minus 1, अपटान में दोस्ट का प्लस टो रिका है, x minus 1 है, ठीक है, तो एक का माँर करते और जो यह लिका है न, 1 minus x, यहां minus common ले लिजे, यहां भी हो जाएगा, x minus 1, ठीक है, यहां एक काम करते रोखें, दोस्ट यहां पहर हम लोग, 1 minus x c राने देते हैं, क्यो तो उसका भी दोख, दिखें अभी आपको इसका फैदा बताएंगे, तो उपर क्या होगा, multiply करें दोस अंदर, तो क्या हो जाएगा, 2-2x, plus का दोस तो 3x, minus का 3, अपान में दोस तो, जो लिखा है, x-1, 1-x, उपर आजाएगा, दोस तो 3x में से 2x घटेगा, x बचेगा, minus 3 म मतलब प्लस में यह न, यह minus 1 आजाएगा, अपान में दोस तो, x-1, 1-x, ठीक है, यह दोस तो कट जाएगा, बचेगा कितना 1 upon, 1-x, विकल्प में दिख नहीं रहा है, तो यहां कहा करेंगे, minus कॉमा लेंगे, minus 1 आजाएगा, निचे x-1 हो जाएगा, यह हमारे d विकल्प म चार समानुपाती पदों के में मतलब मद्य पदों का जो गुडण कंडे 36 है, यदि बाय पदों में से 1 पद 3 हो, तो दूसरा बाय पद होगा, अब दोस तो जो मद्य पदों का जो गुडण कंडे 36 है, तो बाय पदों का जो गुडण होगा, वो मालेते 1 पद 3 है, दूसरा सबस्क्राइब करण देखिए थीन की गाते दो छारिक केद काते देखिए तो गुडरा में 2 से wise, तो गते जोड़ जाती हो पर दोस्तों क्या हो जायगा だे क्लिग है 순स्ते नोतील कि देखिए 14-10-20 यहां भी 4 गात बचेगा मतलब 3 की गाते 4 आपान 4 की गाते 4 3 की गाते 4 का मतलब हो जाएगा 3 गुड़े 3 गुड़े 3 गुड़े 3 4 की गाते 4 का मतलब भी यही हो जाएगा ठीक है? तो गुड़ा करेंगे 3 त्रिक का 9 त्रिक 27 त्रिक 81 बटे 256 यह दोस्त हमारा बह विकल्प में आपर correct answer रहा है, ठीक है, चलिए अगले प्रस्में बढ़ते है, उचा क्या अनुपात का चिन्न कैसा होता, बताईए, यह बह विकल्प आप देख रहे हैं, यह हमारा अनुपात का चिन्न, अगला प्रस्मा अनुपात का चिन्न क्या होता है यह बताना है तो यह दोस्तो आप देख सकते हैं आप इकल यह करेक्टान करें फिर देखिए दो संक्याओं का अनुपात आठ इनुपाते पांच है यदि छोटी संक्या देख गई यह तो बड़ी संक्या में ग्याद करने हैं तो यह कैसे होगा बताईएं छोटी संक्या पजिए आठ बट ? दिया गया द़ूत बाषप है , त्रिय हैं गुडा कर दिया आठ गुड़े , बार दोस्के 5 हो पांच बड़ी कीऊ , देस्मनों च्रकाऊनगा राके , त्रियिक गुड़ा छोटी , पचीज दुनी, पचास artifact है त्रियक गुड़ा करदेज़ी। सही आंतर आ जागा हमारा स्थावितर अगला प्रस्थन है कि 5 अनपाते 8 और 11 अनपाते 4 में कौन सा अनपात बढ़ा है आपको यह बताना है देखने में कितना ही छोटा प्रस्थन लगता लेकिन 5 बटे 8 8 से बाग के लिए कितनी बार जागा दोस्तो ठीक है और देखे 11 अनपाते 4 भी है 11 बटे 4 मतला है ठीक है इसको भाग करेंगे 11 को 4 से 4 दूनी 8 3 0 4 68 प्रतिलों मानुपात में तीर की दिशा कैसी होती है इसका आंतर दोस्तो जो होगा इसमें भी नीचे क्यों फिर देखिए 80 पैसे और 4 रुपे का अनुपात आपको बताना है यह दोस्तों हमारा 80 पैसे में 4 रुपे को हम पैसे बदलेंगे तो 4 गुड़े 100 हो जाएगा तो 400 हो जाएगा एक 0 से 0 कटा 81,8 पैसे तो एक बते 5 एक अनुपात यह 5 यह दोस्तों हमारा बव विकलप करेक्टर अंतर अगला प्रस्ने देखते हैं 500 मीटर और 5 किलो मीटर का अनुपात अब यह 500 मीटर है अब 5 किलो मीटर को मतलब जब मीटर में बनलेंगे तो 5 गुड नमबर 35 रुपय को 3 अनुपात यह 4 के अनुपात में विवाजित करना है तो 235 को हम इसको जैसे जो अनुपात इसको हम 3X और 4X मान लेते हैं दोनों का जोड़ 200 जो हमारा 35 है यहां तो हो जाएगा 7X बराबर 35 यहां से X कमान आ जाएगा 7 पचे 35 X कमान आ गया तो 3X हमने पहला माना था तो 3 गुड़े 5 कर दें तो 5 यह 15 4X माने थे तो क्या हो जाएगा 24 पंजे 20 यहां पर 5 ते गुड़ा करें तो 15 और 20 आएगा यहां पर दर विकल प्रेक्टर अंसर अगला प्रस्थन है 27 की पावर 2 बटे 3 कमान होगा अब 27 की गाते 2 बटे 3 ऐसे लिखा है ने 27 का मतलब दोख से क्या होता है 3 गुड़े 3 गुड़े 3 तीन तरिक कर दो तरिक 27 तो 3 की गाते 3 है इसकी पावर 2 बटे 3 तीन से 3 कटा 3 का 20 यहां बचेगा 3 तरिक कर 9 ठीक है सही सही आंतर होगा हमारा 2 बटे 1 सेकेंड 10 ठीक है कभी-कभी हम लोग को सही आंतर आता तब भी गलती हो जाते जल्द बाजी में हमने गलती क्या है ठीक है अगला प्रस्थन देखेंगे 16 नंबर कोश्चन है 4 की गाते 0 कि इसका मान बन होगा ठीक है तो लिखा 4 की गाते 0 गु रोएं इसको मिठाते हैं ठीक है न अगला प्रस्थन देखें यहाँ पर 200 लिखा है 9 की गाते 1 बटे 2 चार की गाते 1 बटे 2 का मान होगा 9 की गाते 1 बटे 2 का मतलब लिखाए एंडरूड 9 यसे यह ना 2 इंटू में दो सच अंडरूड 4 यहाँ पर 2 अंडरूड 9 का मान 3 आ जा लिख सकते हैं 5 गुड़े 5 गुड़े 5 गुड़े 5 तीन बार है ना 5 बार आ जाएगा पांच आता यह यह उच्छा गया कि मूल रूप में कैसे बैक्ट करेंगी सिंपल तता यहां पर देखिए 3 दिख रहा है न यह बाव विकल्प करेक्ट आता अगला प्रस्ता है कि 10 की गान 0 रही कि इस कमान क्या होगा एक होगा फिर लिखा 2 से 4 के पावड तीन बटे मतलब 4 को लिख सकते हैं 2 की घाटे 2 इसकी पावर है 3 बटे 2 2 से 2 कटे गा 2 की पावर यह एंफर 3 हो जाएगा इसको लिख सकते week 2 गुड़े 2 गुड़े 2 दो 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 नी 6 दो फिर अगला प्रसने देखते हैं पांच हेजार प्रसने की दर से चार वर्स का साधार अड़ ब्यार लेकिए साधार अड़ व्यार का में फार्मूला आपको बता रहे हैं मोल धन गुड़े दर गुड़े समय बटे सो पी आरटी बटे हैंडेट पी का मतलब प्रिंसपल र का आरटी का मतलब टाइंग यहां लिखें पांच हेजार गुड़े दर है पांच गुड़े दोस्तों समय चार वर्ट बटे सो दो जीरो कटा पांच हो के बीस बीस गुड़े पचात पांदोनी दर एक हजार ठीक है यह हो जाएगा हमारा सही आंतर होगा 21 का अविकल अगला परसंट देखेंगे 500 रुपय का 5 परसंट वार्सिक चक व्रद्धी ब्याज की दर से मिस्र धन बताना है ठीक है मिस्र धन जो मिस्र धन का दोस्तों जो फार्मूला होता है ए बराबर होता है पी 1 प्लस आर बाई 100 की पावर टी पी कमान दोस्तों यहां पर हमारा हो जाएग 500 1 प्लस दोस तो आर कमान देखेंगे आपर 5 परसंट रहे 5 बटे 100 ई पावर 2 पाउस भाकर यह 5 निए 10 जीरो बीस से कमबीस 21 बटे हो जागा न तो हो जागा 500 गुडे 21 बटे 20 गुडे 21 बटे 20 गुडे 21 बटे 20 दो जीरो सो यह यह दोनो जीरो कड़ गया सौल करने पर दो आदर ने 200 रोपय का दस परसेंट वार्सी किक दर से दो वर्ण का चेक व्रदी ब्याज ग्यात करना है इस बार हमें मिश्र दनने चेक व्रदी ब्याज कि तो देखिए पहले हम इसका मिश्र दन निकाल लेते हैं उसके बाद चेक मतलब ब्याज भी निकाल लेंगे तो चक्रद्धी ब्याज निकालने के लिए पहले हमने स्रिधन निकालते हैं ए बराबर पी की जगें 200, 1 प्लस आर की जगें 10 बटे 100 की पावर 2 0-0 कटा 10 से कम 10, 11 बटे 10 हो जागा यह दोस्तों हमारा आगया मिस्रदन मिस्रदन इतना आ एतना आगया और मूर्धन इतना था चक्रद्धी ब्याज दोस्तों मिस्रदन-मूर्धन कर देंगे 242, ठीक है? 240-200 घटाने पर आजेगा हमारा path 22 रुपीज ठीक है? सही आंतर होगा हमारा द़ विकल अगला प्रस्ने की हमारा बैंक सरवाधिक ब्याज देता है, किस पर देता है आपको बताए, इस थाई जमा खाते पर देता है, यहापर स्था विकल्प सही होगा, अगला प्रस्ने की ब्याज बचत खाता है, खूला जा सकता है, इसका अंतर होगा दोस्तों, एक नाम से भी सह इतनाम से आप प्रस बस दोनों से फिर अगला कुशन आता कि लगू गुड़क के अंतरगत जिन संक्याओं में जब कोई आधार नहीं होता है तो आधार क्या माना जाता है तो इसको मानते दस फिर देखें अगला प्रस नहीं सब्ता है समद दो सई एक बटे दो प्रितिसद ब्याज की दर से दो हजार पे श्टाक का बाजारी मूल्य पंचानवी की दर से होगा आपको यह बताना है तो दोस्तों देखें देखें में करने हें कinek कुछ अलग-अलग तरीके हो सकते हैं अगर हम लोग मान लेते हैं कि 100-artet के श्टाक का जो मूल्य है वो 95 रुपे है है तो यहाँ पर दोस्तों हमारा सब विकल पर यह करेक्टर अंसर होगा देखिए इसमें थोड़ा सा confusion भी था अगर कुछ और इसमें बदलाओ करना होगा question को हम आपको बता भी देंगे अगला प्रस्नाता है कि 100 और पे का एक stock 125 के भाव में बिकता है 100 और पे जो चीजे दोस्तों को कितने रुपे में बिक रही है 125 रुपे में ठीक है तो वास्विक ब्याज की दर आपको बता नहीं है ठीक है तो यह question दोस्तों हम आपके लिए छोड़ रहे हैं आप लोग को यह question करना है अगर आप नहीं कर पाएंगे तो comment करेंगे इसका उतर दोस्तों हम आपको अलग सी वीडियो बना कर देंगे एक दो question आपके लिए homework रहना चाहिए ठीक है नहीं तो बहुत से बच्चे वीडियो को देखते नहीं है और कुछ बच्चे वीडियो देख लेते हैं तो comment नहीं करते हैं तो तिसी बाले वो comment करेंगे अब देखते हैं आज का अगला प्रस में तो दोस्तों हमारा 29 नमर question क्या रहा है कि यदि A बराबर दिया गया है बराबर दिया गया है तो हमें A intersection B बताना है मतलब जो दोनों में common हो देखिए A में क्या दिख रहा है A B C D यहाँ पर X Y A यहाँ पर A दिख रहा है A तो A intersection B का जो मान आजाएगा क्या आजाएगा हमारा A आजाएगा ठीक है हमारा सही आंतर होगा साविकल अगला प्रस ने यहाँ पर दिया गया है A कमान दिया गया है B कमान दिया कि B में से A को घटाना है अब B में 200 जरा देखती है 3, 6, 9, 12 है यहाँ पर 3 भी है यहाँ पर 6 आपको दिख रहा नहीं दिख रहा है 6 हो गया 9 भी है और 12 6 और 12 ठीक है तो हमारा जो सही आंतर है B-A यहां बचेगा 6 और 12 क्योंकि हम B में से A को घटा रहे है तो जो यहां A में नहीं होगा होई यहां बचेगा अगला प्रस्थने माइनस 1 और प्लस 1 के बीच धन पुडांग कौन सा समुच्चे है इसका सही आंतर आगा दोस्तों हमारा कौन सा रिक्त समुच्चे है अगला प्रस्थने देखिए समुच्चे A-B का एक समुच्चे बताईए क्या हो जागा दोस्तो B-A-B हो जागा हमारा ठीक है न फिर देखिए X A का अर्थ क्या होते है इसका मतलब होता है X समुच्चे A का एक आउए हो है ठीक है यहाँ पर साब विकल्प को रिक्ता है फिर देखिए समुच्चे 1,2,3 के उप समुच्चे की उकल संक्या होगी उप समुच्चे दोस्तों क्या क्या होँगे पहले देखिए पता ही एक हो जागा 5 फिर होगा हमारा 1 फिर दोस्तों हमारा हो जागा 2 हो जागा 3 और उसके बाद दोस्तों देखिए 1 और 2 भी हो जागा फिर हमारा हो जागा 2 और 3 फिर होगा हमारा 3 और 1 और दोस्तों इसका जो उप समुच्चे यह खुद भी होगा मतलब 1,2,3 टोटल संक्या गिनिए 1,2,3,4,5,6,7,8 कुल संक्या 2 समारी होगी 8 अगला प्रत ने यदि A बराबर दिया गया B बराबर दिया गया तो A इंटरसेक्शन भी 3,5,4,6 कोई मैच नहीं कर रहा तो सयांतर होगा हमार आविकन ठीक है अगला प्रत नाता है गुड़न खंड का X स्क्वाइर माइनस 8X प्लस 7 के गुड़न खंड बताएगे हमने क्या बोला है X स्क्वाइर माइनस का 8X प्लस का 7 फर्स्ट और लास्ट का मल्टिप्लाइ करी साथ एकम साथ और जोडने पर दोस्ट अगर यह चीन देखे यह वाला अगर यह चीन प्लस का है तो जोडने पर 8 आना चाहिए तो हो जाएगा X स्क्वाइर माइनस का साथ एकम साथ साथ एकम साथ एकम साथ एकम साथ उतना 7X माइनस का X प्लस का 7 यहां पर x common हो जाएगा x-7 बचेगा, minus 1 common होगा x-7 बचेगा, x-7 इधर भी इधर भी, दूनों तरफ से दोस्तों, हमारा x-7 common हो जाएगा, बचेगा कितना x-1, तो इसका सही आंतर होगा x-7, x-1, यह देखिए साफ विकल्प एक्दम correct answer है, अगला प्रस्में देखेंगे, का multiply करिए, 15 गुड़े 6, 15 शक्का 90, दोस्त यहां पर minus के चिन ने 15 से पहले, घटाने पर कितना आना चाहिए, यहां x का जो भी होगा, 1 आना चाहिए, तो 10 गुड़े 9 करिए, 10 में से 9 घटेगा, एक बचेगा, ठीक है, तो इसमें क्या लिख सकते है, 6 x square लिखे पहले पू x बचेगा न, यहां से दोस्त हमारा common क्या होगा, यह बताईए आप पहले, तो यहां से हमारा common होगा, 2 x common होगा, 2 x 6 x बचेगा, minus 5, प्लस दोस्त यहां पर हम 3 common लेंगे, 3 3 का 9 x, 3 बचे 15, 3 x minus 5 इधर भी, 3 x minus 5 दूरों तरफ से common, यहां पर बचेगा, 2 x plus 3, देखते हैं, दा विकल पिक्दम करेक्ट आंतर, तो ऐसे दोस्तो 25 में 25 नमबर नहीं आता, उसके लिए आपको थोड़ा संगर्ज करना पड़ेगा, ठीक है, कुछ question आतान होगे, कुछ question कटीन होगे, लेकिन कोई भी प्रतने एक मिनट से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, अगला प्र प्लस दोस्तो, दस दूनी 20, ठीक है, दस दूनी 20, मतलब इसको ऐसे लिखेंगे, 10 गुड़े, 0 दस मलो 5 गुड़े 2, ठीक है, 100 प्लस का 0 दस मलो 5, दस दूनी 20 और 20 पंजे 100, यहाँ पर जोडने पर आ जाएगा, 10 पॉंट दस मलो, 100 में 10 जोड़ेंगे, 110 हो जाएगा, 10 मल 25, अगला प्रसन देखते हैं, बहुत ही अच्छा प्रसन है, अब देखिए, पूरा 105 का आप गोल स्कॉर करेंग, ज्यादा समय लगेगा, इसमें समय नहीं लगता है, लेकिन वीडियो बनाने में आपको लग रहा होगा, अब देखिए, इसमें जड़ा 5 दस मलो 4 एक इधर दस मलो 3 छे था, यह वला, यहां 3 दस मलो 2 तीन था, ठीक है, यह हो गया, और रूख यह दोस्ते, यहां लाच्ट में 1.13 था न, यह थोड़ी गलती हो लिए, 1.13, अब दोस्तों 5 दस मलो 4 एक यह हो गया, 4 दस मलो 3 छे यह हो गया, अब यह मैनस मैनस क्या होगा, जुड़ जाएगा, 3 तीन 6 हो जाएगा, 2 एक तीन हो जाएगा, 3 एक चार हो जाएगा, अब दोस्तों देखें चार दसनों तीन चे में से यह घटेगा तो क्या हो जागा आपस पान दसनों चार एक इन्टू में जीरो हो जाएगा पूरा वैल्यू जीरो ठीक है दा विकल्प करेक्ट अंसर चलिए अगले प्रस्में बढ़ते हैं बाज जी बराबर दोस्तों क्या होता है बाजा गुड़े भागपल प्लस सेस्पल यहां पर सब विकल्प एकड़म करेक्ट अंसर अगला प्रस्में देखते हैं प्रत्म 5 अबाज संख्याओ की मादिका प्रत्म 5 अबाज संख्याओ कॉन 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 से होगा ठीक है, एक सेकंड, 2 होगा, 3 होगा, 5 होगा, 7 होगा, 11 होगा अब प्रसम 5 संक्य है दोस्तों क्या है ये, ये दोस्तों हमारी विसम संक्य है न विसम संक्य हो के लिए मादिका के लिए फार्मूला n प्लस 1 भाइ 2 होगा पद होता है तो 5 प्लस 1 करेंगे बाइ 2 हुआ पद मतलब 6 बटे 2 मतलब 3 हुआ पद तीसरा पद है हमारा 5 मादिका होगी हमारी 5.0 अगला प्रसन देखते हैं कि यह आख्ले दियेगे इसकी मादिका बता नहीं है टोटल संख्या गिनिए 1,2,3,4,5,6,7 यह दोस्त विसम संख्या है तो 7 प्लस 1 बाइ 2 हुआ पद हो जाएगा 8 बटे 2 मतलब 4 हुआ पद देखे 1,2,3,4,4 पद 9 है आंतर आएगा हमारा 9 ठीक है अगला प्रसन देखते हैं प्रसम 5 प्राकृतिक संख्याओं का समानतर मादि बताना चलिए इसको करते हैं प्रसम 5 प्राकृतिक संख्याओं का समानतर मादि प्रसम 5 प्राकृतिक संख्याओं 1,2,3,4,5 होगा ठीक इसको जड़ा जोड़ी 1,2,3,4,5 बटे में दोस्त तो 5 हो जाएगा 2,1,3,3,6,4,10,5,15 15 बटे 5 भाग करेंगे 3 आजरें यहाँ पर 10 विकल पेक्दम खरेक्ट आंतर अगला प्रसम है इसका दोस्तों में बहुलग बताना है बहुलग का मतलब जो भी संख्याओं सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रही हो तो सही आंतर होगा दोस्तों हमारे देखे पहले प्रसम दस प्राकृतिक संख्याओं का समांतर माध्य में बताना है प्रसम दस प्राकृतिक संख्याओं मतलब बटे में दोस्तों क्या अगवार दस होगा दस है न इतली है दो एक तीन तीन छे चार दस पंदरा ठीक है छे इक्कीस साथ अठाइस आठ छथिस नो पैतालिफ दस पच्छपन पच्छपन बटे दोस्तों अगले प्रसमें बढ़ते हैं यदि प्रेच्छप की संख्या 13 है उसका मत दिन न होए दोस्तों प्रेच्छप का संख्या 13 है मत दिन न होए तो प्रेच्छपन का जो योगफल आएगा तो तेरा गुड़े नो कर देंगे तेरा नोई है एक सो सत्रा दर विखलक एकदम करेक्ट आतर ठीक है चलिए इसको मिटा आते ही विए चले क्योंकि यह कुश्चन की लाइन लगी है एक घन का जो हमारा प्रेच्ट है 24 बर्ग सेंटीमीटर तो दोस्ट एक फारूला पड़े हमने 6A स्कोर बराबर 24 हो जाएगा A स्कोर बराबर आजाएगा 6 से बाग करेंगे 4 एक मान आजाएगा अंडरूट 4 बराबर एक मान 2 आगे ठीक है एक मान आगे घन का आएटन यह दोस्ट वमारी भुजा आगे तो इसका आएटन निकालने के लिए 2 का क्यूब कर देंगे तो 2 दुनी 4 दुनी 8 तुका क्यूब यह 8 आठ सेंटीमीटर क्यूब आजाएगो ठीक है 47 का पहला अगला प्रसना आता है एक लंब रती बेलन की उचाएदी गई दोस्तों तरिज्जा पता है तो बेलन का आएटन बेलन का आएटन का जो फार्मूला होता है वो होता है पाई आर स्कॉयर एच पाई दोस्तों ऐसे रहने देते हैं जो तरिज्जा तीने ती से कि तरह देख सकते हैं दोस्तों लगातार हमारे सारे कुश्चन सही हो रहे हैं तो आप लोग जब पेपर में ऐसी प्रैक्टिक से साथ उतरेंगे न तो फिर आपको मजाने वाली है घंका दोस्तों में आयतन पता आए घंकी पूर बतादी है अब दोस्तो गन का आयतन का फार्मूला क्या होता बताई पहले गन का फार्मूला होता है आयतन मतलब जो बुजा निकालने तो देखिए बुजा बराबर हो आयतन 27 बराबर A Q हो जाएगा यहां से एक मान अमारा तीन आ जाएगा अगला प्रस्ने के हमारे घन की बुजा दी गई है घन का प्रष्ट बताना है इसका जो फार्मूडा हो जाएगा 206A2 मतलब 206 इंटू एक जगे 6 का स्क्वार कर देंगे 36, 6 गुड़े 36 करेंगे तो क्या हो जाएगा 6, 36, 6, 18, 216 cm2 ठीक है अगला प्रस्ने देखते है घन का विकड़ दिया गया है तो आयतन बताना बहुत यह अच्छा प्रस्न है अगर दोस्तों में कभी घन का विकड़ पता होका तो इसका जो फार्मूला होता है वो होता है अंडरूट 3, x बराबर विकड़ दिया गया चार अंडरूट 3 रूट 3 यह अंडरूट 3 से कड़ गया, x बराबर 4 cm यह भुजा आगे आयतन बताने तो मतलब आयतन के लिए फार्मूला पता हो जाएगा हमारा 4 का हो जाएगा क्यूब हो जागा 4 गुड़े, 4 गुड़े, 4 गुड़े, 4 गुड़े, 4 गुड़े, 16 गुड़े, 64 सेंटीमीटर क्यूब ठीक है यह साविकल, अगला प्रस ने एक कमरे के फर्स का छेतरफल दिया गया है उचाही पता है, कमरे का आयतन, तो कमरे का आयतन का दोस्त जो फार्मूला होगा जो छेतरफल इंटू उचाही मतलब 48 गुड़े, 5 कर देंगे, 5 गुड़े, 45, 25, 24, 24 गन मीटर, 240 अगला प्रस ने वरत की इस पर्स रेखा वरत की त्रिज्जा के साथ कौन सा कोड़ बनाती है, सबको बताऊगा, 90 नहीं पता तो याद कर लेना है, आर्थ त्रिज्जा वाली किसी अर्थ वरत का परिमाब बताईए, बहुत ही अच्छा प्रस ने एक सेकन्द दोस्तों यहाँ पर दोस्तों हमारी आर्थ रिज्जा होगी ठीक है, अर्थ वरत देखे पहले वरत का जो परिमाब होता होता है, हमें अर्थ वरत का बताना तो हो जागा हमारा टू-पाई-अर upon में 2 plus में 2 से जो आदा और r बचेगा यह 2R यह रहेगा यहांसे 2 से 2 कटेगा यहांसे r कामा लेगे pi plus 2 बचेगा ठीक है यह यह अंतर r pi plus 2 the vehicle correct answer तो देखे जब आप इतनी fast solution करेंगे न तब फिर देखे paper में मजाएगी किसी वरत का ब्यास 6 cm तो भाईया वरत की त्रिज्जा आदी होती है ब्यास 6 बटे 2 करेंगे दो तिया 6 cm तीन आ जागा फिर अगला प्रसन देखें किसी वरत की त्रिज्जा 3 cm तता इस पर सरेखा की लंबाई 4 cm बहुत एच्छा प्रसन इसको भी करके दिखाते है ठीक है आप देखें दोस्त यहाँ पर रहते होगा यह दोस्त हमारी त्रिज्जा दीगा यह 3 cm यह हो गया हमें यह दोस्त दूरी अब आपको बताने है ठीक है तो दोस्त एक दूरी हमारी 4 हो जाएगे देखें तो यहाँ पर हम पाइथागोरस प्रम में लगाएंग तो हो जाएगा हमारा 3 के स्क्वार प्लस 4 के स्क्वार बराबर 2 से यह दूरी हो जाएगी तो हो जाएगा हमारा 3 के स्क्वार 9 प्लस 4 के स्क्वार 16 यह अंडरूट में आ जाएगा दोस्त हो जाएगा हमारा अंडरूट 25 आंतर आगा 5 सेंटीमीटर ठीक है साब विकल्प एकड़म करेक्ट आंतर हो गए यहाँ पर हमारा उसके बाद आज का अगला प्रस्न देखते हैं यह 200 देखे लिखा log यह देखे ऐसे लिखा था question log 10 बेस में ऐसे हैं power 4 यहाँ पर 200 हो जाएगा 4 आगया जाएगा log 10 ऐसे यह यह 200 log 10 यह हो जाएगा 1 तो यह हो जाएगा 4 गुड़े 1 बराबर आंतर हैगा 4 फिर अगला प्रस्न देखते हैं कि एक गन सेंटीमीटर तामबे के तुकड़े को पिगला कर एक मिलीमीटर मोटा तार खीचा गया है तो तार की दोस्तों में लंबाई बतानी है तो इसका जो 200 सही आंतर हैगा वो 120 सेंटीमीटर हैगा यह आप लोग करके बताएंगे कैसे हैं देखिए कुछ questions हम आपके लिए भी देंगे एज़ा homework ठीक है नहीं तो बहुत से बच्चे वीडियो को सुरू से लेके अंतर तक देख लेंगे फिर कहेंगे सर हमें कुछ समझ में नहीं आए तो थोड़ी practice आप लोग करेंगे नहीं आएगा comment करेंगे उसके बाद इसका भी solution अलग से आएगा अगला प्रत्मे 4x square प्लस 12xy में क्या जोड़े कि यह पूरूर्ग बन जाए अब दोस्तों विकल्प से इसका आंतर मिकाल सकते देखें 4x square रहना यह 12xy इसको दोस्तों लिख सकते है 2x का whole square प्लस दोस्तों इसको लिख सकते है 2 into 2x ठीक है अब क्या बचरा दोस्तों यहां पर 2 दोनी 4x मतलब यहां पर दोस्तों multiply के लिए बचरा 3y यहां पर दोस्तों 3y को whole square करें तो कितना हो जाएगा मतलब 3y कैसे square करें लिख लें तो हो जाएगा 9y square तो क्या जोड़े की पूर्डोर्ग बन जाए तो simple सांतर आएगा 9y square ठीक है हमारा दोस्तों यह वाला विकल्ब करेक्ट आंतर होगा अब चलते हैं आज के अगले प्रस्ण की तरब देखें सभी questions important है एक बात याद रखना है कोई भी प्रस्ण है ऐसा नहीं जो important ना हो यह बुजा वाले सम बाहुत रिबुज के परिग्रत व्रत का जो 6 तरफल होगा वो क्या होगा बताएगे यह होगा दोस्तों 1 बटे 3 pi a square ठीक है अगला प्रस्ण आता है यदि दोस्तों 4 प्रेचडों का माध्य हमारा 20 है और जब प्रत्य प्रेचड में C को जोड दिया जाता है तो माध्य 22 हो जाता है C का माध्य बताना बहुत ही अच्छा प्रस्ण है 4 प्रेचर मान लेते हैं दोस्त हमारे X1 प्लस X2 प्लस X3 प्लस X4 है बटे में 4 हो जाएगा इसका मादी दिया गए दोस्तो 20 तो यहां से हम X1 प्लस X2 प्लस X3 प्लस X4 का मान निकालेंगे तो 20 गुड़े 4 80 हो जाएगा ठीक है? इतना हो गया उसके बाद दोस्तों बोला गया जब प्रतेक में हम C को जोड़ देते हैं मतलब X1 में भी हम C को जोड़ेंगे फिर X2 में भी हम C को जोड़ देते हैं फिर दोस्तों X3 में भी C को जोड़ देते हैं X4 में भी C को जोड़ देते हैं तो दोस्तों बटे में 4 रहेगा हमारा फिर से और हमारा दोस्तों नया मात्य बाइस हो जाते हैं 22 तो दोस्तों यहाँ पर 4 का multiply उदर कर दीजे पहले कितना हो जाएगा 22 जो क्या ठाती मतलब इसको लिखेंगे यहाँ पर रखेंगे 80 प्लस का हो जाएगा 88 यहाँ दोस्तों हमारा 4C बड़ाबर दोस्तों हो जाएगा 88 C बड़ाबर हो जाएगा 8 बटे 4 C कमाना जाएगा 2 ठीक है 61 का हमारा बभ विकल्प एकदम करेक्ट आंतर होगा हो गया 40 को मिटाते हैं आगे बढ़ते हैं अच्छा प्रस्ना था है ऐसे question paper में आपको फसा सकते है बासट नमर question 20 संक्याओं का समांतर मादे 12 है तो इन संक्याओं का योग simple तर क्या करेंगे 20 गुडे 12 12 दूनी 24 240 अब विकल्प करेक्ट आंतर अगला प्रस्ना आता है हमारा कि A-1, A-5, A-11, A-17 का समांतर मादे 10 है तो A कमान कितनी टोटल संक्याओं एक, दो, तीन, चार तो लिखेंगे यहाँ पर A-1, प्लस में दोस्तो, A-5, फिर हमारा आरा A-11, फिर प्लस में A-17 बटे में दोस्तो हमारा 4 आ जाएगा, बराबर दोस्तो हो जाएगा हमारा 10, A कितनी बार है? 4 बार है तो हो जाएगा 4 A, उसके बाद दोस्तो अब देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों आम दो 17, 11 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 28, 5, 33, 33 में से ए गया 32, यह हो जाएगा 200 प् बटे में से 32 गटेगा, 8 बचेगा, ए पराबर आ जाएगा, 8 बटे 4, 4 दुनी 8, तो सही आंसर दोस्तो हमारा A कमान 2 आ जाएगा न, तो कौन सा सही होगा? यहाँ पर प्लस 2, सब विकल्प करेक्ट आंसर हैं, अगला प्रसने देखते हैं, एक वरत की तरिजा दी गई यह 5 सेंटीमीटर, बाए बिंदू से वरत पर कीची गई, इस पर तरेका की माप 12 है, तो बाए बिंदू से दोस्तों वरत के केंदर की माप होगी, ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रसने बताएं, अभी दोस्तों हम लेगे एक प्रसने थोड़ी देर पहले देखा भी था, ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों हमारे एक ब्रत होगा, यहाँ पर जोत रिज्जा दी गई है, ठीक है, बाए बिंदू से दोस्तों कोई देखा खीशी जाती है, तो यहाँ पर दोस्तों हम लेगे, तो यहाँ पर भी दोस्तों हमारा हो जागा, यह 5 पर स्क्वार करेंगे, और 12 के स स्कॉर प्लस 1200 स्कॉर कितना हो जाएगा 25 प्लस 144 अंडरूर्ट के इसको सलुशन करेंगे तो आजएगा 169 इसको सलुशन करेंगे तो आंतर आजएगा 13 ठीक है तो सही आंतर होगा हमारा बविकल 13 सेंटीमीटर पिर हमारा अगला question क्या रहा है आपर पैसेट नमर जरा देखते हैं तीस एकसो बीस नबबे तीनसो समाल नुपात में नहीं है क्योंकि देखें दोस्तों जो बाय पदों का गुड़न फल है मद पदों का गुड़न फल के बराबर नहीं है सही अंतर हमारा बाय विकलब होगा ठीक है अगला question देखते हैं चितर में ओ व्रत का केंद्र है यह ओ भी 80 यह कोड़ 80 यह कोड़ कितना हो जाएगा इसको हम 360 में से 80 कटाएगे आजाएगा 280 यह जब यह 280 यह वाला कोड़ हो जाएगा व्रत का ब्यास है बिल्कुल गलत है हमें सही चीज़ बताना है रेखा C D 200 व्रत की छेदिका है एकदम करेक्ट C और D देके व्रत को छेद रहे अगला प्रतनात है 2000 रपे का 5% वार्चिक सरहल ब्याज की दर से 2 वर्च का ब्याज बताई है 2016 में पूछा गया प्रस्न भी है ठीक है तो क्या हो जाएगा 200 P R T मतलब जो आमने फार्मूला वता था P R T मतलब मोल्दन गुड़े तर गुड़े समय बटे 100 हो जाएगा 2000 गुड़े आर के जाए 5 T के जाएगा 2 बटे 100 दो जिरो सो दो जिरो कटा 20 पंचे 100 गुड़े 200 हो जाएगा 200 रुपे सब विकल्प को रेक्ट आमता है अगला प्रस्न पांच की गाते 6 बराबर 15 625 का लगू बड़की रूप होगा इसको करके देखते हैं अब दोस्ते या लॉग रखेंग तो सबसे पहले लॉग के साथ ही आएगा ठीक हम लोग 15625 और यह पांच बेस में आजाएगा 6 आगे ऐसे हो जाएगा पहुंत विकल्प से दोस्ते हमार आविकल्प अगला प्रस्न है यह समान पात वाला देखिए जो मंद्य का गुड़न फल और भाय का गुड़न फल तो यह हो जाएगा दोस्ते हमार 16 एक्स बराबर हो जाएगा 88 64 ठीक है 64 हो जाएगा ठीक है अब दोस्ते हैं 16 16 16 64 64 तो एक्स कमान आजाएगा हमारा 4 अगला प्रस्न एक अतर नंबर व्रत के चाप और उसकी जीवा द्वारा गिरा वा छेत्र कहलाता है इसको बोलते हम लों त्रिज्य खंड अगला प्रस्न अगला प्रस्न आता है 5xy 4xz 5xq का एक उबैनिष्ट गुडन कंड होगा इसको मिटाते है पहले अब दोस्तो देखें इस प्रस्त को पहले लिखते हम दो 5xy 4xz 205xq यहांसे x कमान ले लेंगे बचे का 5y 4z 205q ठीक है उबैनिष्ट जो भी हमारा होगा गुडन कंड यह x ह अगला प्रस्न आता है कि किसी घनाव में सीर्स होते हैं देखें दोस्तो जो घनाव में सीर्स होते हैं उनकी संक्या होती है 8 ठीक है एक बात और आपको बता दें घन में जरा लिख लिजेगा घन में दोस्तो 8 सीर्स होते हैं और फलक की संक्या जो घन में होती होती है 6 और क जहाठानों की संक्या दोस्तों जो होती है वो होती है 12 अगला प्रस्ण है परइमेल संक्या तीन बटे पांच से बड़ी परिमेल संक्या तीन बटे पांच का मतलब 205 से भाग करेंगे , 10 cidade पांच चंग 30 अब 10 से बाग करेंगे दोस ने हैं 0, 4 यह माइनस में 0, 4 बाग करेंगे 0, 6 यह आगा 0, 10, 7 बढ़ी संक्य यह होगी न 0, 6 से बढ़ी संक्य क्या है 0, 10, 7 अगला प्रसन आता है यह दोस ने आपर भाग का चिलें था लिखा है कि xc-6 upon xc-7 यह दोस्त हो जागा xc-6 plus 7 आएगा xc-1 सब विकल्प correct answer होगा अगला प्रस्न है x square minus 4 upon x plus 2 का whole square का new term परिमे मान होगा इसको दोस्तों लिख सकते हैं x square 4 को लिख सकते हैं 2 का square upon में x plus 2 का whole square यह हो गया a square minus b square तो मतलब a plus b upon में दोस्तो x plus 2 का whole square एक दोस्तों यह कट जागा बचेगा कितना है x minus 2 upon x plus 2 यह पर विकल्प एगदम correct answer अगला प्रस्न है कि एक गन की core 4 cm हो तो उस गन में कोरो की संख्या दोस्तों गन में जो कोरो की संख्या होती उसकी यह गन की core की लंबाई पर 16 नहीं यह से लिखा है इसके 200 देखें log लिख सकते 13 179 का दोस्तों लिखें लिखें 119 को हम लिख सकते 13 के square यहां पर ऐसे होगा log 13 हो जागा 13 का square यह 202 आगया जागा 2 log 13 बेस में 13 यह 203 यह जब कभी cm हो जाएगा तो इसका मान हमेशा 1 होगा 2 into 1 मतलब answer 2 आएगा अगला प्रसन देखते हैं अर्थ ब्रत में इस इस code का मान होता है इसका मान हमेशा होता है नभवेंस सब विकल पर correct answer होगा इसको टिक करेंगे तो दोस्तों जिन बचों ने अज इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतर तक देखा ठीक है बहुत अच्छी बात है अब इसके बाद आप part 2 में अति लगो 3 part 3 में लगो 3 प्रसन जरूर देखेंगे अगर आप अभी तक हमारे youtube चैनल पने हो तो चैनल को subscribe जरूर करिएगा जितने आने वाली वीडियो की notification हम आप तक पहुचा सके और वीडियो का अधिक सधिक अपने दोस्तों सा फियर भी करना है अगर तो उसको जलबाजी में कोई question गलत हुआ है तो उसको भी आप लोग comment करके बताएंगे और आप लोग हमारे whatsapp से जुड़ने के लिए नम्मा लिख लिए 8738079216 सबताफी 380792 टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट वाक्स में दिया गया बिलकुँ फ्री में जॉइन हुई है उससे फिर मिलते हैं stay connected have a nice